है लो दोस्तों कैसे हो आप सब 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 स्वस्त्री ये बहस्त हैं तो आज हम बना जा रहें बहुत ही हेल्दी नास्ता जो बच्चो को भी बहुत पसंद आप बढ़ों को भी तब जरूर्ड ट्राइ करिएगा 10 मीमी बनकर त्यार हो जाता है तरह सबसे पहले हम यहां सूजी लेंगे यहां एक अपना सूजी लियह है सूजी को मिक्सक्रीक घ्रेंडर में डाला क उसमें हम दही डालाएंगे यह हैं दही डाले हैं यह बहुत ही हेल्दी नास्ता है ज़रूर पूरा वीडियो देखिए और ज़रूर ट्राइब करिए कि बहुत देस्टी लगता है और एजली बन जाता है इसे पांच दार के हम ग्रैंड कर लेंगे थाकि पेस्ट बढ़ियां बन जाए देखिए यहां हम पिसने के बाद दिखा रहे हैं तो इसको हम कटूरे में डाल देंगे यहां हमारा बेटेट त्यार है तो इसके लिए हमें चाहिए हारी मिर्ज यहां थोड़ा सा पनीर है टमाटर कड़ी पत्ता नीमगू और प्याज आप और भी सबजे डाल सकते हैं जितनी सबजे डालेंगे उतनी हेल्दी होगा जैसे गाचर खीरा आप डाल सकते हैं मेरे पास अभी तक अभी इतनी सबजे ती तो हम यह डाले तो आप ज़रूब ट्राइए करिए यहां हम सब में से आधर डाल लेंगे आधर छोड़ देंगे ताकि हम बाद में उपर से भी डाल सके यहां नीबु नी चोड़ दे रहे हैं इसका और भी स्वात अच्छा लाता है आप इसको चाहते इसकी इप भी कर सकते हैं नमक अपने अनुसार डाल लेंगे इतना आपको पसंद है कम ज्यादा इसमें डाले के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे यह नहीं ज्यादा थिक चाहिए नहीं ज्यादा पतला चाहिए मेडियम साइज में रखना है सबसे पर यह तवे पर घी लगा लेंगे यहां मातवा गरम हो गया है इसमें हम बेटर को डाल लेंगे और इसको हम अच्छी तरह से पकने देंगे जब यह मतलब कलर चेंज हो जाया इसमें तब इसको हम पलतेंगे उसके बाद हम उपर से भी डालेंगे तो यहां हरी मिश डालें ताकि देखने में अच्छा लगे और प्याज और हैल्दी भी हो जाए सची बता रहे हैं इतना अच्छा लग रहा था बहुत टेस्टी लगता है हेल्दी का हेल्दी और पेट भी बर जाता है यहां हम पनीर भी डाल रहे हैं इसके बाद हम चारो तरब से इसको छुड़ा के और दीरी से पलट देंगे आप अराम से पलटें थड़ा अच्छा से पक जाएगा तब पलटेंगा हम यहां आप नहीं के तब दाटेंगा हम यहां अपनाएंगत अपूत अँड़ा चारो पुड़ा कर दाएगा पुड़ा कि दोनों तरफ से ब्राउन होने तक सीखेंगे था कि ये अंदर से अच्छा ना रहे क्रिस्पी भी लगे आप जरूर ट्राई करिए वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट करिए